नमस्कार, TPV NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिल जांगीर। चलिए रुक करते खबरों की तरफ। दौसा के रामगढ़ पचवारा में किसान सेवा केंद्र पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन तिलहन अंतर्गत कृषि विभाग के तत्वाधान में 2 दिवसीय संस्थागत महिला कृषक प्रशिक्षण का आयोजन किया गया। शिविर के दौरान प्रशिक्षण अधिकारी अशोक कुमार मीणा ने क्षेत्र की 30 प्रगतिशील महिला कृषकों को कृषि व उद्यान विभाग की तारबंदी, फवारा संयंत्र, सिंचाई पाइपलाइन, कृषि यंत्र फार्म, फार्म पौंड, जल होज, नवीन फलदार बगीचा स्थापना, poly house, shade net house, प्याज हाउस सहित कई योजनाओं की विस्तार से जानकारी दी। साथ ही फसल कृषि अधिकारी धर्म सिंह गुज्जर दौसा ने 2 दिवसीय शिविर में महिलाओं को फसलों में लगने वाले रोगों और उनके बचाव की तकनीकी की जानकारी दी। वहीं प्रशिक्षण शिविर के बाद कृषकों का ज्ञानार्जन टेस्ट लिया गया। सर्वाधिक अंक प्राप्त करने वाली महिला कृषकों को पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दौसा के लालसोट उपखंड के मंडावरी में राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय परिसर में पौधारोपण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। वहीं प्रधानाचार्य भगवान सहाय ने पौधारोपण के दौरान वृक्षों के महत्व पर प्रकाश डालते हुए कहा कि वृक्ष हमारा जीवन है। उन्होंने बताया कि विद्यालय परिसर में बीलपत्र, चिरौंजी, अशोक, नीम सहित कई अन्य औषधीय पौधे लगाए गए हैं। विद्यालय में हर एक शिक्षक ने पौधारोपण कर उसकी सार संभाल सहित नियमित पानी देने व देखभाल करने का संकल्प लिया। जोधपुर में उदय मंदिर पुलिस थाने ने वाहन चोरी के मामले में 2 शातिर चोरों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने चोरों के पास से चोरी की 13 बाइक बरामद की है। थानाधिकारी राजेश यादव ने बताया कि मतोड़ा निवासी युवक को गिरफ्तार किया है। पूछताछ में उसने कुल 13 वाहन चुराना स्वीकार किया है। फिलहाल आरोपी से पूछताछ जारी है।
जो कर्फ्यू के बाद में काफ़ी मोटरसाइकिल चोरियां हो रही है, तो हमारे पुलिस थाने के भंवराराम ASI और Binjaram ASI, Nandlal head constable, Sojaram constable, Vinod constable और कमलेश कांस्टेबल, इनकी एक टीम बनाई गई थी। इन्होंने काफ़ी मेहनत करके और प्रयास करके जो पुराने चालानशुदा अपराधी थे उनको और शहर के अन्य मुखबिर तंत्र से मालूम किया। तो एक व्यक्ति जिसका नाम गुलाब सिंह, इसके पिताजी का नाम भोम सिंह है, ये राजपूत है, शिवनगर पुलिस थाना मतोड़ा का रहने वाला है। इससे पूछताछ करी तो इसके कब्जे से 10 मोटरसाइकिलें हमने जब्त करी। इससे और पूछताछ करी तो इसने बताया कि इसने 3 मोटरसाइकिल जो पहले इसके द्वारा चुराई गई थी वो जगदीश पुत्र मोटाराम मेघवाल जो कोल्लू पाबूजी थाना लोहावट का रहने वाला है उसको भी बेची। तो हमने उसको भी, जगदीश मेघवाल को भी गिरफ्तार करके उसके कब्जे से 3 मोटरसाइकिल हमने बरामद की। आज दोनों को कोर्ट में पेश किया गया था। जगदीश की तो जमानत हो गई, वो चोरी का माल खरीदार था, और जो गुलाब सिंह है उसका हमने पुलिस रिमांड लिया है, हो सकता है और भी आगे हमें कामयाबी मिले।
खबर जोधपुर से है, जहां प्रेम सिंह बाजौर पर हुए हमले को लेकर ज्ञापन सौंपा गया। आपको बता दें कि गत दिनों सैनिक कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष प्रेम सिंह बाजौर पर हुए हमले को लेकर बावड़ी व धन्नारी कला भाजपा मंडल ने राज्यपाल के नाम नायब तहसीलदार बचना राम को ज्ञापन दिया है। वहीं बावड़ी मंडल अध्यक्ष बाबूलाल सांखला के नेतृत्व में भाजपा कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस पार्टी के खिलाफ नारेबाजी करते हुए बाजौर पर हमला करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। दौसा के बांदीकुई में विद्यालयों में वृक्षारोपण कार्यक्रम किया गया। आपको बता दें कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड बीकानेर ने सभी शहरी क्षेत्र की विद्यालयों में गांधी वाटिका व ग्रामीण क्षेत्र की विद्यालयों में कस्तूरबा वाटिका में अधिक से अधिक फल व छायादार पेड़ों के अलावा किचन गार्डन लगाने के भी निर्देश दिए हैं। इसी क्रम में BN Joshi राजकीय सीनियर सेकेंडरी स्कूल प्रांगण में भक्ति व जनसेवा में आस्था रखने वाले महूखेड़ा निवासी प्रभु दयाल ने बांदीकुई शमशान घाट उप तहसील सहित अनेकों स्थानों पर पौधारोपण किया।
आज कोविड-19 में आपने देखा होगा कि ऑक्सीजन की बहुत सारी कमी हमारे देश में रही। इस कमी को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने और हमारी केंद्र सरकार ने एक योजना बनाई कि ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण का कार्य किया जाए। इसके तहत माध्यमिक शिक्षा बीकानेर के आदेशानुसार जो शहरी क्षेत्र हैं वहाँ पर गांधी वाटिका और जो ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ के समस्त विद्यालयों में कस्तूरबा वाटिका लगाने का और इसके अलावा किचन गार्डन लगाने के राज्य सरकार ने आदेश जारी किए हैं। उसी के तहत माध्यमिक राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय BN Joshi में विभिन्न तरह की पेड़ फलदार पौधे लगाए गए।
खबर प्रतापगढ़ से है, जहां शहर में चोरों ने सूने मकानों को निशाना बनाया है। जानकारी के अनुसार वाटर वर्क्स रोड अमन नगर निवासी व्यक्ति के मकान से नकदी सहित ज्वेलरी पर अज्ञात चोरों ने हाथ साफ कर दिया। आपको बता दें कि परिवार शादी समारोह में गया हुआ था और चोरों ने मौका देखकर घर में चोरी कर ली। वहीं पीड़ित परिवार ने प्रतापगढ़ कोतवाली थाने में मामला दर्ज करवाया है, जिस पर पुलिस ने जांच शुरू कर दी।
नाम उस्मान अली है, पिता का नाम पीर मोहम्मद। और हम क्या है शादी में गए थे उदयपुर, 26 तारीख को गए थे और आज 30 तारीख को मैं आया हूँ शाम को 6 बजे यहाँ पे। तो यहाँ पे घर के सब ताले वगैरह टूटे हुए और ये अलमारी का सामान है ये सब टूटी हुई थी ये। और ये सामने दिख रहा है ये इसमें मेरा सामान चोरी हो गया है। इसमें मतलब तीन जोड़ दो जोड़ पैसे की चोरी हुई मेरे, और बिच्छी भी चोरी हुई है और 20,000 रुपये कैश पड़े थे वो भी चोरी हुए हैं। और मैं रिपोर्ट में ज़्यादा चाहता हूँ कि यहाँ गड़दुल्ला वगैरह बहुत घूमते हैं और खुले मतलब पुड़िया बिकती है यहाँ पे। और ये गड़दुल्ला की नहीं, गर्दौला की ही चोरी करती है बस यहाँ पे।
का है नहीं।
जयपुर के किशनगढ़ रेनवाल में लगातार बारिश का दौर जारी है। रुक रुक कर हो रही बारिश से कस्बे में कई जगहों पर पानी भर गया, जिससे लोगों को आवागमन में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जानकारी के अनुसार निकटवर्ती बाल्यावास एनिकट भी लगातार हो रही बारिश से छलकने को आतुर है। एनिकट के पास करड़ रोड पर पानी भर गया है, जिससे मुंडली गांव के लोगों का मुख्य रेनवाल करड़ रोड से संपर्क कट गया है। वहीं करड़ मार्ग पर पानी भरने और कटाव हो जाने से आवागमन बाधित हो गया है। दौसा के बांदीकुई में BN Joshi senior secondary school की SDMC committee की बैठक विद्यालय परिसर में प्राचार्य प्रभुदयाल गुर्जर की अध्यक्षता में संपन्न हुई। बैठक में विद्यालय में व्याप्त सभी समस्याओं का समाधान तुरंत करने का निर्णय लिया गया। इस दौरान विद्यालय परिसर की चार दीवारी दो जगह से क्षतिग्रस्त होने के कारण होने वाली जनहानि की आशंका को देखते हुए उस दीवार को दुरुस्त कराने का निर्णय लिया गया।
आज सुबह 9 बजे पूर्व नियोजित कार्यक्रम था और उस कार्यक्रम के तहत SDMC की मीटिंग का आयोजन किया गया और उस मीटिंग में विद्यालय विकास से संबंधित बहुत सारी कार्यक्रमों के बारे में प्रस्ताव लिए गए। जैसे पहले जो प्रस्ताव लिया गया कि विगत बहुत सारे वर्षों से हमारे विद्यालय की रंग रोगन, डेंटिंग पेंटिंग का जो कार्य है वो नहीं हो पाया था। हमने लगभग 3 माह पूर्व PWD से एस्टिमेट बनवा करके रंग रोगन करवाने का प्रयास किया, लेकिन जो जिसके नाम टेंडर हुआ वो राशि बहुत कम होने के कारण सभी टेंडरधारियों ने अपना कार्य करवाने से मना कर दिया। इस हेतु दोबारा रिटेंडर के लिए हमने आज SDMC की मीटिंग बुलवाई और उस मीटिंग में ये प्रस्ताव लिया गया कि जो नए PWD के अनुमानित एस्टिमेट के अनुसार नया टेंडर करवाया जाए और उसके लिए हमने पूरा प्रस्ताव लेकर के UBN number जारी करवाने के लिए हमने समसा ऑफिस में आज ही पत्र भेज दिया गया है। SDMC की रिपोर्ट भी लगा दी गई है।
दौसा के बांदीकुई में उपखंड के दपावन कला प्राथमिक विद्यालय में छायादार पौधे लगाए गए। आपको बता दें कि राष्ट्रीय महिला जागृति मंच की राजस्थान प्रदेश उपाध्यक्ष नेहा चतुर्वेदी के नेतृत्व में 21 पौधे लगाए गए। इस दौरान नेहा चतुर्वेदी, युवा नेता JP Dhapavan, विद्यालय प्रधानाध्यापक हेमलता महावर, BLO Sukhram Gujjar सहित अनेक लोग मौजूद रहे।
आज राष्ट्रीय जागृति महिला मंच की ओर से गांव दफान कला के राजकीय प्राथमिक विद्यालय के प्रांगण में 21 छायादार पेड़ लगाए हैं और ये कार्यक्रम आगे भी ऐसे ही जारी रहेगा।
दौसा के बांदीकुई में लगातार हो रही बारिश से आमजन को भीषण गर्मी से राहत मिली है। बारिश होने से जगह जगह पानी भर गया, जिससे लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। वहीं बरसात होने से किसानों के चेहरे खिल उठे। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए TPV news.